साबूदाना और चावल दोनों के पापड़ आपने बहुत बार खाए होंगे। आज हम बनाएँगे मक्की के पापड़। बहुत ही अनोखे तरीके से हम पापड़ बनाएँगे। ना ही आटे को घंटों तक उबालना पड़ेगा, ना ही बेलने का कोई भी झंझट है। और इतनी जल्दी ये पापड़ बन करके तैयार होंगे। यदि हम सुबह बनाते हैं तो शाम तक इनको तल करके खा भी सकते हैं। और क्रंची कितने बनेंगे ये तो आप पूछिए ही मत। सुना आपने? तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। मेज़रमेंट के हिसाब से आप कोई भी कप या कटोरी ले लें। मैं यहाँ पे कप ले रही हूँ, एक कप मक्की का आटा और आधा कप मैदा ले रही हैं। आधा चम्मच काला नमक, आप सिंपल नमक भी डाल सकते हैं, और आधा चम्मच अजवाइन। वन फोर्थ चम्मच मीठा सोडा डालेंगे और इसी कप के हिसाब से, सेम कप के हिसाब से दो कप पानी इसमें हम डाल देंगे और इसका एक पतला घोल बना लेंगे। घोल में कोई भी गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए, इस बात का ध्यान दें। तो ये बैटर हमारा तैयार है। एक बार मैं इसकी कंसिस्टेंसी आपको दिखा देती हूँ। बिल्कुल ही पतला बैटर हम तैयार करेंगे, गाढ़ाई से नहीं बनाएँगे। अब पापड़ बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए मैंने थोड़े से मीडियम साइज़ की प्लेट ले ली है और उसके ऊपर घी से ऐसे ग्रीस कर लूँगी। अगर आप चाहें तो छोटे साइज़ के पापड़ भी बना सकते हैं, छोटे-छोटे ढक्कन या प्लेट्स ले सकते हैं, लेकिन मैं चाहती हूँ पापड़ बनाने का काम फटाफट से ख़त्म हो जाए। तो ये इसी तरह से मैंने तीन चार प्लेट्स में बैटर को डाल लिया है और एक बार में ही हम दो या तीन चम्मच डाल करके बैटर को इस तरह से प्लेट पे चारों तरफ फैला लेंगे। अब पापड़ को हम स्टीम करके पका लेंगे। उसके लिए मैंने एक कढ़ाई ली है और उसके अंदर एक गिलास पानी डाला है। अब इसके ऊपर मैं रख दूंगी एक स्टैंड और ध्यान रखें पानी स्टैंड से ऊपर नहीं जाना चाहिए। जब पानी अच्छे से उबल जाएगा तो पापड़ वाली प्लेट हम इसके ऊपर रख देंगे और एक साथ में ही हमारे दो पापड़ बन सके उसके लिए मैंने जो दूध पे ढकने वाली जाली होती है उसे ले लिया है और ये बिल्कुल कढ़ाई के साइज़ जितनी है, बल्कि उससे हल्की सी छोटी है। अब इस कढ़ाई के ऊपर भी एक प्लेट हम और रख देंगे और इसे ढक करके दो या तीन मिनट तक स्टीम होने देंगे। अगर आपके पास जाली और भी छोटे साइज़ की है तो इस तरह से हम तीन या चार पापड़ भी एक साथ में बना सकते हैं। तीन मिनट हो चुके हैं, अब पापड़ को चेक कर लेते हैं और पापड़ हमारे टाइट हो चुके हैं, इसका मतलब पूरी तरह से पक चुके हैं। प्लेट को आराम से निकाल लेंगे। प्लेट्स को कढ़ाई से निकालने के बाद कुछ देर ठंडा होने दें। यदि हम गर्म में पापड़ निकालने की कोशिश करेंगे तो पापड़ टूट जाएंगे और पूरी तरह से जब ठंडे हो जाएंगे तो खुद ये प्लेट्स को छोड़ने लगेंगे और बहुत ही आसान हो जाएगा इन्हें प्लेट से उतारना।
तो ये देखिए, बड़े ही प्यार से पापड़ हमारा उतर करके बाहर आ गया है और बिल्कुल ही परफेक्ट लग रहा है। बिल्कुल ऐसा लग रहा है ना जैसे लिज्जत पापड़ होते हैं छोटे छोटे सेम इसी तरीके से दूसरा पापड़ भी उतार लेंगे और सभी पापड़ बना करके हम तैयार कर लेंगे। तो बड़े साइज़ के पापड़ हमने बनाए थे तो फटाफट से हमारा पापड़ बनाने का काम ख़त्म हो गया है और सभी पापड़ बना करके हमने तैयार कर लिए हैं। तो आप देख सकते हैं सिर्फ एक कप मक्का के आटे से हमारे कितने सारे पापड़ बन गए हैं। अब इन्हें हम धूप में सुखा देंगे। धूप यदि तेज़ है तो कुछ ही घंटों की धूप काफ़ी होती है पापड़ को अच्छे से सुखाने के लिए। और अभी मैंने 11 बजे इसे सुखाया, धूप भी बहुत अच्छी आ रही है तो शाम तक ये सूख करके तैयार हो जाएंगे। और यदि धूप नहीं आ रही है तो भी पंखे की हवा में दो दिन में ये बड़े आराम से सूख जाते हैं। तो फाइनली पापड़ हमारे सूख करके तैयार हैं। सुबह 11 बजे सुखाए थे, अभी सिर्फ शाम के 7 बजे हैं और पापड़ तलने के लिए तैयार हैं। तेल गरम हो चुका है, पापड़ तल लेते हैं और ये गया इसमें हमारा पापड़। अब चिमटा या कड़छी कुछ भी लेकर के दबा दबा के पापड़ को हम तल लेंगे ताकि बीच में से साइड्स पे से ये कच्चा ना रहे। और पापड़ तलने के बाद पापड़ का आप साइज़ देख सकते हैं, बिल्कुल डबल हो जाता है। पापड़ को थोड़ा झड़का करके निकालेंगे ताकि जो एक्स्ट्रा ऑयल इसके अंदर रह गया है वो निकल जाए। तो फ्रेंड्स, मुझे लगता है कि पापड़ बनाने का ये सबसे आसान तरीका है। यदि आप भी ऐसा सोचते हैं तो कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताएं। और ये कितने ज़्यादा करारे बने हैं आप खुद सुन सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक के साथ साथ शेयर भी कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।